नमस्कार दोस्तों, आपको हमारे चैनल Analysis science में स्वागत किया जाता है। अगर आप हमारे चैनल पहली बार हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को लाइक शेयर और कमेंट जरूर कीजिएगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। आज हम यहाँ पर पढ़ेंगे first countable space. First countable space और Second Countable Space क्या है इसके बारे में पढ़ेंगे और इसकी डिफिनीशन और इसके कुछ Example भी लगाएंगे यहाँ पर। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो वीडियो को शुरू करने से पहले बता दें आपको इस चैनल पर B A, B S C, M A, M S C I सभी का पेपर का वीडियो और यहाँ पर एम बी एस सी और MSc mathematics का वीडियो lecture भी आपको इस चैनल में मिलेगा। और यहाँ पर हमने जो है Allahabad state university का मॉडल पेपर और न्यू अपडेट भी आपको इस चैनल पर मिलेगा। चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। और साथ ही साथ बता दें यहाँ पर telegram link दिए गए हैं डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाकर के आप न्यू अपडेट प्राप्त कर सकते हैं। चलिए यहाँ से हम शुरू करते हैं। First Countable Space क्या है, देखिए First Countable Space की डिफिनीशन है a topological space. A topological space X T said to be या First Countable Space होगा। यहाँ पर एक टी Topological space है एक्स और T is said to be या क्या होगा, First Countable Space तभी होगा इन विच देयर एग्जिस्ट करेगा, इन विच देयर एग्जिस्ट करेगा काउंटेबल लोकल बेस होगा at each point, each of its point. जो पॉइंट दिया जाएगा उसका काउंटेबल लोकल बेस होना चाहिए, तो तभी यह फर्स्ट काउंटेबल में स्पेस होगा यहाँ पर। और यहाँ पर आगे देखिए, इसे उदाहरण से समझेंगे तो और बढ़िया समझ में आएगा, क्योंकि Topological space में यहाँ पर दिया गया है कि काउंट फर्स्ट काउंटेबल क्या होगा, तो यहाँ पर देन देयर एग्जिस्ट करना चाहिए क्या, देन देयर एग्जिस्ट करना चाहिए काउंटेबल लोकल बेस होगा एट ईच इट्स ऑफ पॉइंट। जो पॉइंट दिया जाएगा उसी पर हमें काउंटेबल लोकल बेस निकालना होगा यहाँ पर। अब चलिए यहाँ पर देखते हैं आगे दिए गए हैं कि first countable space is also sometimes is called the first axiom space, अर्थात First Countable Space को हम फर्स्ट एक्सियम स्पेस भी कहा जाता है। तो कई कई बार डिफिनीशन में यहाँ पर पूछ लेता है कि फर्स्ट एक्सियम स्पेस क्या है, तो वहाँ पर घबराना नहीं, यहाँ पर उसी को हम First Countable Space ही कहते हैं। यहाँ पर यहाँ पर चलिए एक Example यहाँ पर इसकी डिफिनीशन एक और पढ़ लेते हैं। यहाँ पर देखिए डिफिनीशन और यहाँ पर है क्या, किसी को डिफिनीशन को ऐसे भी लिखा जा सकता है, a topological space X T said to be a first countable space, every point of X of capital X has a countable neighbourhood base होना चाहिए, अर्थात काउंटेबल नेबरहुड बेस होना चाहिए यहाँ पर। चलिए यहाँ पर आगे बढ़ते हैं। यहाँ पर लोकल बेस कैसे निकालना है इसके बारे में हमने वीडियो में यहाँ पर अगले वीडियो, अगले वीडियो में बताया था, आप उसको ज़रूर देख लीजिएगा, तभी आपको यह समझ में आएगा, क्योंकि यहाँ पर हमें लोकल बेस की ज़रूरत है। तो यहाँ पर लोकल बेस कैसे निकाला जाता है इसके बारे में हमने अगले वीडियो में बताया था, यहाँ पर इसके पिछले वाले वीडियो में बताया था, आप वहाँ से ज़रूर जाकर उसको पहले देखिए।
चलिए यहाँ पर देखिए Example है। सबसे पहले लेट एक्स इक्वल टू दिया गया वन टू थ्री फोर दिए गए और इसका एक topology है फाइव वन टू और वन टू यक्स दिए गए हैं। चलिए इसका लोकल बेस निकालते हैं। तो लोकल बेस निकालने के लिए हमने बताया था सिमिलरली क्या हो जाएगा, सबसे पहले इसका एक्स इक्वल टू वन पर, तो एक्स इक्वल टू वन पर ओपन सेट्स क्या है वन वन और वन टू और एक्स है। तो यहाँ पर सबसे पहले ओपन सेट्स ज्ञात करेंगे तो एक्स इक्वल टू वन पर open sets one one two और एक्स हो जाएगा, अर्थात इसका लोकल बेस क्या हो जाएगा B of one equal to one one two और एक्स हो जाएगा। और यहाँ पर हम बता दें तो यहाँ पर जो है एक्स इक्वल टू वन पर सिर्फ लोकल बेस यहाँ पर वन वन पर इज लोकल बेस हो जाएगा, अर्थात एक्स इक्वल टू वन पर भी लोकल बेस हो जाएगा। लेकिन यहाँ पर देखिए वन और टू जो है यह is local base नहीं होगा एक्स इक्वल टू ए पर। यहाँ पर खाली कर दे दिया गया क्या one two is local base हो जाएगा एक्स इक्वल टू वन पर, तो नहीं होगा, क्योंकि वन टू जो है सभी में सबसेट इसका नहीं है, सभी में बिलोंग्स नहीं कर रहा। सिर्फ यहाँ पर देखिए वन ही जो है सभी में बिलोंग्स कर रहा है, तो वन इसका लोकल बेस हो जाएगा। और यदि यहाँ पर दिया गया है कि लोकल बेस जो है वन वन टू और यक्स है, क्यों है, क्योंकि यहाँ पर जो है जो दे, जो दिया local base B one B one दिया गया है तो उसमें जो है कोई एक जो मेंबर जो है कोई एक मेंबर जो है वह बिलोंग्स करता है तो वह लोकल बेस हो जाता है। तो यहाँ पर देखिए वन जो है यहाँ पर इसमें बिलोंग्स कर रहा है, इसमें भी है और इसमें भी और इसमें भी है, तो इसलिए यह local base one one two और यक्स यक्स जो है ये लोकल बेस हो जाएगा एक्स इक्वल टू वन पर। लेकिन यही यदि अकेले कर दिया जाए कि क्या वन टू ये जो लोकल बेस होगा एक्स इक्वल टू वन पर, तो यहाँ लोकल बेस नहीं होगा यहाँ पर। चलिए यहाँ पर एक्स टू देखते हैं, तो x two is local base क्या हो जाएगा, तो टू इज कांटेक्ट रखता है सिर्फ बी टू वन टू और एक्स में, तो ये क्या हो जाएगा इसका B two is local base हो जाएगा टू वन टू और एक्स हो जाएगा। अब क्या यहाँ पर भी सिंपली तो टू जे देखिए टू इज क्या हो जाएगा, टू इज लोकल बेस हो जाएगा एक्स इक्वल टू टू पर। लेकिन यहाँ पर देखिए ध्यान से कि यदि एक्स इक्वल टू क्या one two one two is local base होगा, नहीं होगा, क्योंकि यहाँ पर अकेले या x equal to one x equal to two पर जो है one two is local base नहीं हो जाएगा, क्योंकि यहाँ पर वन टू सिर्फ इस, इसमें नहीं काउंटर कर रहा है, इसमें ही सिर्फ काउंटर कर रहा है, इसमें भी तो इसमें नहीं कंटेन है, सभी में काउंटेन करना चाहिए अर्थात बिलोंग्स करना चाहिए, तो ये लोकल बेस नहीं हो जाएगा। अब चलिए एक्स इक्वल टू थ्री पर थ्री पर देखते हैं, तो क्या एक्स इक्वल टू थ्री पर जो लोकल बेस हो जाएगा, तो बी थ्री जी देखिए यहाँ पर एक्स है, सिमिलरली एक्स है, तो इसका लोकल बेस जो है थ्री इज कंटेंट क्या है, ओपन सेट्स में देखें, topology के ओपन सेट्स में देखें तो यहाँ पर देखिए थ्री जो है सिर्फ एक्स में ही कंटेंट कर रहा है, तो इसका लोकल बेस जो है एक्स ही हो जाएगा सिमिलरली। अब यहाँ से इक्वल टू फोर पर देखते हैं तो फोर भी जो है यहाँ पर देखिए लोकल बेस क्या हो जाएगा, एक्स ही हो जाएगा। क्यों, क्योंकि यहाँ पर देखिए ना तो इसमें से इसमें फोर है, ना तो इसमें है, ना इसमें, ना इसमें, और सिर्फ इसी में है कंटेंट कर रहा है, तो इसका लोकल बेस एक्स हो जाएगा। अब यहाँ से देखिए यहाँ पर जो काउंटेबल लोकल बेस है x equal to one two three और फोर सभी पर लोकल बेस है, तो this topology this topology is a first countable space. इसी को हम दिस टोपो एग्जाम्पल कह सकते हैं। दिस topology जो topology डिफाइन की गई है यह जो है First Countable Space है, अर्थात इसे हम फर्स्ट एक्जिम स्पेस भी कहते हैं। चलिए यहाँ पर अब आगे देखते हैं। आगे देखिए Second Countable Space क्या है। देखिए यहाँ पर दिए गए हैं Second Countable Space. तो Second Countable Space की डिफिनीशन है यहाँ पर। देखिए सबसे पहले ए टोपोलॉजिकल, देखिए ए Topological space लेंगे X T is said to be क्या हो जाएगा, Second Countable Space हो जाएगा। यहाँ पर टी जो क्या है topology है, मेंबर है, topology है। If it has क्या हो जाएगा, काउंटेबल ओपन बेस होना चाहिए। यहाँ पर हमें काउंटेबल ओपन बेस होना चाहिए। तो एक जो मेंबर जिस मेंबर पर निकालना होगा तो उसका हम काउंटेबल ओपन बेस निकालेंगे तो it has a countable open base होगा, तभी यह जो है Second Countable Space होगा यहाँ पर। अर्थात अब आगे देखिए, अब इसे Second Countable Space को देखिए, Second Countable Space is also sometimes is called the second second axiom space भी कहा जाता है। Second Countable Space को हम जो है सेकेंड एक्जिम स्पेस भी कहा जाता है। तो यहाँ पर हम ये डिफिनीशन में यदि सेकेंड एक्जिम स्पेस पूछे तो हम उसी Second Countable Space को ही डिफिनीशन लिख देंगे, क्योंकि उसी को हम सेकेंड एक्जिम स्पेस ही कहा जाता है। अब आगे देखिए यहाँ पर एक डिफिनीशन और है यहाँ पर Second Countable Space की। देखिए ए टोपोलॉजिकल एक्स टी, ये topological space X T said to be या यहाँ पर Second Countable Space, सॉरी ये मिसप्रिंट हो गया, यहाँ पर Second Countable Space if there exist क्या होगा, काउंटेबल बेस फॉर यू होना चाहिए, काउंटेबल बेस फॉर यू होगा तो यह जो है Second Countable Space हो जाएगा। चलिए इस Example समझें तो Example से बढ़िया समझ में आएगा। तो यहाँ पर देखिए Example दिए गए हैं, एक्स इक्वल टू है, यहाँ पर एक्स इक्वल टू दिए गए हैं ए बी सी डी दिए गए हैं और इसका topology डिफाइन किया गया है, फाई है, ए बी ए बी और एक्स है यहाँ पर। चलिए यहाँ पर बेस निकालते हैं तो यहाँ पर काउंटेबल बेस फॉर यू, तो काउंटेबल बेस निकालेंगे तो बेस के लिए देखिए यहाँ पर देखिए बेस बी इक्वल टू सबसे पहले लिया जाता है। यहाँ पर देखिए यहाँ से मिसप्रिंट हो गया है, इसका हो जाएगा सिर्फ क्या, यहाँ पर हो जाएगा फाई ए और बी और क्या हो जाएगा ए बी और यहाँ पर एक्स हो जाएगा। अब इसी पर हम चेक करें क्या है जो है काउंटेबल बे काउंटेबल बेस है। तो यहाँ पर देखिए सबसे पहले काउंटेबल बेस के चेक करने के लिए हमें इसमें किया, किया क्या जाता है, तो जो, जो मेंबर दिया गया है जो यहाँ पर है देखिए फाई का यूनियन, यदि फाई का यूनियन ए के साथ करेंगे, देखिए सबसे पहले फाई का यूनियन फाई के साथ करेंगे, क्योंकि हमने बेस क्या लिया था यहाँ पर ए मिसप्रिंट है तो बेस हमने लिया था, यहाँ पर लिख देते हैं बेस हमने लिया था क्या, यहाँ पर पहला था फाई और दूसरा यहाँ पर था ए, तीसरा है ए, यहाँ पर ए बी और बी और यहाँ पर एक्स है। तो ये देखते हैं यहाँ पर देखिए देखिए यहाँ पर चेक करते हैं, यदि हम फाई का यूनियन अगर फाई के साथ करेंगे तो फाई आ जाएगा, तो फाई topology में बिलोंग्स कर रहा है। यदि हम ए का यूनियन देखिए, ए का यूनियन यदि ए का यूनियन फाई के साथ करेंगे तो तब भी आए जो है ए ही आएगा, तो ए जो है इसमें topology बिलोंग्स कर रहा है। यदि हम ए का यूनियन ए के साथ करेंगे तब भी ए आ जाएगा। यदि बी का यूनियन बी के साथ करेंगे तभी बी आ जाएगा, अर्थात ये देखिए बी का यूनियन, यदि आप देखिए ए यूनियन बी करेंगे तो ध्यान से देखिए, यदि ए का यूनियन अगर हम बी के साथ करेंगे तो क्या आ जाएगा, ए बी आ जाएगा। यूनियन में क्या होता है, सभी एलिमेंट को साथ लिख दिया जाता है, तो यहाँ पर ए का ए और बी का यूनियन लेंगे तो ए बी आ जाएगा। अब यहाँ से देखिए यदि हम एक्स का यूनियन एक्स के साथ लेंगे तो एक्स ही आ जाएगा। अब यहाँ पर देखिए यदि बी का यूनियन एक्स के साथ लेंगे तब भी एक्स आ जाएगा। तो यहाँ पर देखिए बी जे क्या हो जाएगा, काउंटेबल बेस हो जाएगा। यहाँ पर बी जे काउंटेबल बेस हो गया टी पर, तो इसलिए क्या हो जाएगा, तो ये जो है जो ये topology दी गई है तो यह काउंटेबल बेस है फॉर यू पर, फॉर टी पर, तो यह काउंटेबल बेस हो गया। तो यहाँ पर हमें यही दिखाना था। तो काउंटेबल बेस निकालने के लिए जो मेंबर दिया जाएगा आप उसी का अगर जिस पर चेक करना है तो काउंटेबल बेस से जैसे किसी भी पॉइंट पर चेक करना है तो सिमिलरली क्या करेंगे, उसका ओपन सेट लेंगे तो उसी को जो है उसी का यूनियन करेंगे। यदि topology में वह बिलोंग्स करता है तो यह countable open base countable base हो जाएगा, तो उसी को हम काउंटेबल बेस ही कहते हैं। अगर यूनियन लेने के बाद वह topology में बिलोंग्स कर गया तो काउंटेबल बेस हो जाएगा फॉर टी पर। तो यदि इसीलिए हम इसे क्या कहेंगे, सो इसी को हम कहेंगे टी इज क्या हो जाएगा, अब Second Countable Space हो गया, क्योंकि यहाँ से B is countable base हो गया ऑफ टी पर, तो इसी को हम T second countable space हो गया। चलिए वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो इस वीडियो को लाइक जरूर कीजिएगा, चैनल पहली बार है तो चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा। Thanks for watching.